सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो स्कंद पुराण के अनुसार मृत्यु से पहले मनुष्य को कुछ संकेत मिलते हैं, मृत्यु सूचक चिन्ह, जिसकी दाहिनी नासिका में एक दिन रात अखंड रूप से वायु चलती रहती है, उसकी आयु तीन वर्ष में समाप्त हो जाती है। जिसका दक्षिण श्वास लगातार दो दिन या तीन दिन तक निरंतर चलता रहता है, उसके जीवन की अवधि इस संसार में केवल एक वर्ष बताई गई है। यदि दोनों नासिका छिद्र दस दिन तक निरंतर ऊर्ध्व श्वास के साथ चलते रहे तो मनुष्य तीन दिन तक जीवित रह सकता है। यदि श्वास वायु नासिका के दोनों छिद्रों को छोड़कर मुख से बहने लगे तो दो दिन के पहले ही उसका यमलोक के मार्ग पर प्रस्थान हो जाएगा। जब सूर्य सप्तम राशि पर हो और चंद्रमा जन्म नक्षत्र पर आ गए हो, तब यदि दाहिना नासिकी नासिका से श्वास चलने लगे तो उस समय सूर्य देवता से अधिष्ठित काल प्राप्त होता है। जो अकस्मात किसी काले पीले पुरुष को देखता है, फिर उसी क्षण उसके रूप को अदृश्य पाता है, वह केवल दो वर्ष और जीवित रह सकता है। जिसके मल मूत्र और बीर्ज अथवा मल मूत्र एवं छींक एक साथ ही गिरते हैं, उसकी आयु केवल एक वर्ष शेष रह जाती है। जिसकी मृत्यु निकट है, वह अरुंधति और ध्रुव को नहीं देख पाता। जो अकस्मात नीले पीले आदि रंगों को तथा करवे खट्टे आदि रसों को विपरीत रूप में देखने और अनुभव करने लगता है, वह छह महीने में मृत्यु का भागी होता है। ब्रिज, नख और नेत्रों का कोना ये सब यदि नीले या काले रंग के हो जाए तो मनुष्य छठे मास में यमपुरी की यात्रा करता है। स्नान करने के बाद भी जिनका हृदय शीघ्र ही सूख जाता है तथा हाथ और पैर भी जल्दी ही सूख जाते हैं, उसका जीवन केवल तीन मास तक चलता है। जो मनुष्य जल, घी और दर्पण आदि में अपने प्रतिबिंब का मस्तक नहीं देखता, वह एक मास तक जीवित रहता है। बुद्धि भ्रष्ट हो जाए, वाणी स्पष्ट न निकले, रात में इंद्रधनुष का दर्शन हो, दो चंद्रमा और दो सूर्य दिखाई दे, तो ये सब मृत्यु सूचक चिन्ह है। इन सब चिन्हों में यदि एक चिन्ह भी मनुष्य देखता है तो मृत्यु केवल एक मास तक उसकी प्रतीक्षा करती है। हाथ से कान बंद कर लेने पर जब किसी प्रकार की आवाज न सुनाई दे तथा मोटा शरीर थोड़े ही दिन में दुबला पतला और दुबला पतला शरीर मोटा हो जाए तो एक मास में मृत्यु हो जाती है। जिसे स्वप्न में भूत, प्रेत, पिशाच, असुर, कौवे, कुत्ते, गिद्ध, सियार, गधे और सुअर इधर उधर ले जाते और खाते हैं, वह वर्ष के अंत में त्याग कर यमराज का दर्शन करता है। जो स्वप्न काल में गंध, पुष्प और लाल वस्त्रों से अपने शरीर को विभूषित देखता है, वह उस दिन से केवल आठ मास तक ही जीवित रहता है।
जो स्वप्न में अपने को तेल लगाए, मुरमुराए और गधे पर चढ़े दक्षिण दिशा की ओर ले जाए ले जाए, जाते हुए देखता है अथवा अपने पूर्वजों को इस रूप में देखता है तो उसकी मृत्यु छह महीने में हो जाती है। जो मनुष्य स्वप्न में अपने मस्तक या शरीर पर तृण और सूखे काठ देखता है, वह छठे मास में जीवित नहीं रहता। जो स्वप्न में लोहे का डंडा और काला वस्त्र धारण करने वाले किसी काले रंग के पुरुष को अपने आगे खड़ा देखता है, वह तीन मास से अधिक नहीं जीवित रहता। स्वप्न में काले रंग की कुमारी कन्या जिस पुरुष को अपने बाहु पास में कस ले, वह एक ही महीने में यमपुरी का दर्शन करेगा। जो मनुष्य स्वप्न में बानर की सवारी पर चढ़कर पूर्व दिशा की ओर जाता है, वह पांच ही दिन में यमपुरी को देखता है। यदि कुपन मनुष्य सहसा उदार हो जाए, कृपन मनुष्य या उदार मनुष्य सहसा कृपन हो जाए, इस प्रकार यदि प्रकृति में सहसा विकार आ जाए तो वह मनुष्य शीघ्र मृत्यु को प्राप्त करता है।